आज मैं आपको बताऊँगी Tally Prime में एक ऐसी ट्रिक के बारे में जो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती रहती है। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं Tally Prime में एक ऐसी एडवांस लेवल ट्रिक के बारे में जो आपका काम बहुत आसान बना देगी, जिसमें आपको अक्सर कंफ्यूजन रहता है। तो हम जिस ट्रिक की बात कर रहे हैं वो ये है कि आप अपनी टैली में एक ही कंपनी के मल्टीपल एड्रेसेस कैसे सेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि अगर आपकी कंपनी के मल्टीपल ब्रांचेज हैं या फिर वेयर हाउसेज हैं, तो अगर आप वहाँ के भी एड्रेस अगर आप देना चाहते हो, अपनी टैली में सेट करना चाहते हो, ताकि जब आप बिलिंग करो तो वहाँ से आप कोई और दूसरा भी एड्रेस सेलेक्ट कर सको, तो आप ये कैसे करेंगे। चलिए हम इसको समझते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू। मान लिया आपकी एक कंपनी है, ये आ, कोई भी एबीसी इलेक्ट्रॉनिक के नाम से यूपी में आपकी कंपनी है वो, और यूपी में उसी कंपनी की आपकी और भी ब्रांचेज हैं। कंपनी का नाम सेम है, बस उसकी ब्रांचेज और हैं और उसके वेयर हाउसेज और हैं। अब आप कोई भी अपना सेल्स का इन्वॉइस बना रहे हो यहाँ बैठ के, और मान लिया आप उसमें एड्रेस देना चाहते हो किसी दूसरी जगह की अपनी कंपनी, मतलब जो आपकी ब्रांच है वहाँ का एड्रेस देना चाहते हो, तो इस तरीके से आपकी अगर मल्टीपल ब्रांचेज हैं तो आप उनका सबका एड्रेस अपनी एक ही कंपनी में कैसे सेट कर सकते हैं ताकि परचेज या सेल की एंट्री करते टाइम आप मल्टीपल एड्रेसेस वहाँ से चूज कर सकें। तो गाइज मैं आपको बता देती हूँ कि ये आपका फीचर तभी वर्क करेगा जब आप, मतलब जब आपकी एक ही स्टेट के अंदर मल्टीपल ब्रांचेज हों। जो आज मैं आपको ट्रिक बताने जा रही हूँ ये आपकी इसी पे वर्क करने वाली है कि आप यूपी के अंदर, अगर आप यूपी के रहने वाले हो और आपकी अगर यूपी में ही सारी ब्रांचेज हैं तभी आपका ये फीचर वर्क करेगा, अदरवाइज अगर आपका इंटर स्टेट ब्रांचेज भी हैं तो ये फीचर वहाँ पर वर्क नहीं करेगा। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृतिका पांडे और welcome back to my YouTube channel. तो चलिए जानते हैं हम कैसे मल्टीपल ब्रांचेज यहाँ पर मल्टीपल एड्रेसेस सेट कर सकते हैं। तो देखिए, एक कंपनी हमारी बनी हुई है जीएसटी असाइनमेंट के नाम से, और जिसमें हमने ऑलरेडी कंपनी क्रिएशन के टाइम इसमें हमने कोई एड्रेस दे रखा है, जो मैं आपको दिखा देती हूँ कि हमने देखिए अल्टर में हमने ये एड्रेस यहाँ पर दे रखा है। अब हम क्या करेंगे कि हम अपनी कंपनी के जो मल्टीपल एड्रेसेस हैं उनको हम यहाँ पर सेट करेंगे। तो मल्टीपल एड्रेसेस सेट करने के लिए आपको एफ इलेवन प्रेस करना है। इसके बाद आप देखेंगे अदर्स में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा, last second option, enable multiple addresses. अब ये जो आपका मल्टीपल एड्रेसेस इनेबल करने का ऑप्शन है ये आपका कंपनी के लिए है कि आप अपनी कंपनी में मल्टीपल एड्रेसेस कैसे दे सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि अगर आप किसी को सेल कर रहे हो और आप दूसरी पार्टी के भी अगर आप मल्टीपल, मतलब अगर आप उसकी मल्टीपल एड्रेसेस देना चाहते हो तो लेजर में कैसे दिया जाता है वो मैं आपको बताऊँगी अगली वीडियो में। आज मैं आपको कंपनी में सेट करना बता रही हूँ। इस पर आपको करना है यस। जैसे आप यस करेंगे तो सबसे पहला ऑप्शन आएगा आपका प्राइमरी का। प्राइमरी देखिए, जब आप प्राइमरी को एंटर करते हैं तो प्राइमरी में आपको वो आपका एड्रेस मिलेगा जो आपने अपनी कंपनी क्रिएट करते टाइम एक एड्रेस दिया हुआ है। अब आपको अगर इसमें और एड्रेस देने हैं तो आप यहाँ से अपना दूसरा एड्रेस अपना क्रिएट कर सकते हो। जैसे कि मान लिया आप यूपी के हैं, एक एड्रेस आपका, एक आपकी ब्रांच लखनऊ में है, एक बरेली में है, कानपुर में है, तो आप यहाँ पर ऐसा सेट कर सकते हो कि कानपुर, या फिर आप सेकेंडरी के नाम से भी इसे सेव कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पर कानपुर डाल दो, या फिर आप इसका नाम दे दो सेकेंडरी। ठीक है, कानपुर ले लो, एंटर करोगे तो आपको अब यहाँ से अपना पूरा उस एड्रेस की डिटेल देनी है। जैसे कि मेलिंग नेम देना है तो मेलिंग नेम तो अपना वही रखेंगे, जीएसटी असाइनमेंट। ठीक है, इसके बाद एड्रेस हम दे देंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक एड्रेस दे दिया है न्यू अशोक नगर, कोई भी एड्रेस आप यहाँ पर रैंडमली ऐसे फिल कर सकते हैं, न्यू अशोक नगर कानपुर, ठीक है। एंटर करके नीचे आएंगे, फिर हम यहाँ से जैसे कोई भी एक पिन कोड दे देते हैं और उसके बाद जब हम एंटर करेंगे, फ़ोन नंबर हमने यहाँ से दे दिया है, जैसे कुछ इस तरीके से मोबाइल नंबर दे दिया है ऐसे ही, अब फैक्स नंबर, ईमेल, वेबसाइट जो भी था वो हमने सब यहाँ से एंटर कर दिया। अगर आपको तीसरा बनाना है तो आप तीसरा भी बना सकते हो, आप प्राइमरी था तो आप सेकेंडरी के नाम से भी बना सकते हो। तो जितने एड्रेसेस हैं उनको आप यहाँ पर मेंशन, अपना मेंशन कर सकते हो। इसके बाद आप इसको कंट्रोल ए से सेव कर दीजिए और आप यहाँ से आ जाइए बाहर। बाहर आने के बाद में चलिए अब कोई हम एक इनवॉइस प्रिंट करके देखते हैं। हम जाएंगे अपने डे बुक पर और डे बुक पर जाने के बाद हम यहाँ से एक अपनी एंट्री ओपन कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारी दो जून की डेट में एंट्री है, हम उन एंट्रीज पर आ जाते हैं और यहाँ से हम कोई भी अपनी एक सेल्स की एंट्री ओपन कर लेते हैं। अब मान लिया इसे हम प्रिंट करना चाहते हैं तो एक इनवॉइस प्रिंट करके देखेंगे कि उसमें मल्टीपल एड्रेसेस हम दे सकते हैं कि नहीं। तो इसको ऑल्ट के साथ पी करेंगे, इसके बाद आप करंट पर जाएंगे। अब करंट पर जाने के बाद इसी, इसी स्क्रीन से आप देखेंगे तो आपको बटन बार में यहाँ पर एक टाइटल का ऑप्शन मिलेगा जिसका शॉर्टकट है एफ सेवन। आपको बटन के बाद में यहाँ पर एक छोटा सा एरो दिख रहा है, उस एरो पर आपको क्लिक करना है। ध्यान से देखिएगा, इसे प्रिंट के स्क्रीन से आपको इधर आना है, इस एरो पर क्लिक करना है और फिर आपको जाना है कंपनी डिटेल्स पर। कंपनी डिटेल्स पर जब आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर आएगा show company name, company name आप शो कराना चाहते हो यस कर देना, शो कंपनी एड्रेस यस कर देना। अब उसके बाद आती है, अ, टाइप ऑफ एड्रेस कि आप कौन सा एड्रेस अपने इनवॉइस में देना चाहते हो, मतलब प्राइमरी वाला या कानपुर वाला। तो अगर हम प्राइमरी लेके देखते हैं और उसके बाद show phone number, phone number show करना है तो आप यस कर सकते हो, शो फैक्स यस करना है, फैक्स शो कराना चाहते हो तो यस कर सकते हो, वेबसाइट शो कराना चाहते हो तो आप यस कर सकते हो। इसके बाद आप इसे सेव करिए। तो ये तो है हमारा प्राइमरी वाला। अब इसका पहले हम एक बार प्रीव्यू देख लेते हैं, जूम करके हम आपको दिखा देते हैं कि देखिए प्राइमरी हमारा जो था वो था A three one zero second floor sector five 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 Noida. ये तो था हमारा प्राइमरी वाला एड्रेस जो हमारा यहाँ पर शो हो रहा है। अब हमें अपना देखना है दूसरा वाला एड्रेस जो अभी हमने बाद में दिया है। तो वापस से हम जाएंगे टाइटल के बाद इस एरो पर, कंपनी डिटेल्स पर, और इस बार हम टाइप ऑफ एड्रेस में ले लेंगे कानपुर। इसके बाद इसे हम सेव करेंगे और अब हम देखेंगे इसका प्रीव्यू। तो जैसे आप इसका प्रीव्यू देखेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ से अब हमें अपना वो एड्रेस दिखाई दे रहा है जो हमारा कानपुर का है, one two four five six six new, new Ashok Nagar, और सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिख रही हैं। तो गाइज इस तरीके से आप अपनी कंपनी के मल्टीपल एड्रेसेस यहाँ पर देख सकते हैं। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप लेजर में मतलब आप बिलिंग करते टाइम मल्टीपल एड्रेसेस कैसे दें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में न्यू ट्यूटोरियल के साथ। Till then keep learning and exploring. Will see you soon. Have a nice.